साथियों, पहचान के जरिए मिला काम बहुत कम समय के लिए टिक पाता है, लेकिन काम से मिली पहचान जिंदगी भर कायम रहती है। और कैसे भूल सकते हैं यमुना प्राधिकरण को कि जिसने काम से अपनी जो पहचान है, जो सूरत है, जो सीरत है, वो बनाई है। और जब जब यमुना प्राधिकरण क्षेत्र का नाम आएगा या जिक्र होगा तो लोगों के जहन में एक चीज हमेशा रहेगी, जेवर का इंटरनेशनल एयरपोर्ट। जितनी बड़ी अहम भूमिका अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे ने निभाई है यहाँ पे, और माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने जो ड्रीम ड्रीम प्रोजेक्ट लोगों को दिखाया था, जो सपने लोगों को दिखाए थे, उन सपनों को अब उड़ान दे दी है। जी हाँ, 19 अप्रैल को ट्रायल की शुरुआत हो गई है नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट से। बेहद बड़ी खबर है, बहुत बड़ी अपडेट है पूरे भारत देश के लिए, पूरे उत्तर प्रदेश के लिए। तो सबसे पहले स्वागत करती हूं मैं आपका हमारे official YouTube channel Om Proptech private limited पर, मैं सोनिया चौधरी। और साथियों, लास्ट में एक क्लिप के द्वारा भी हम आपको दिखाएंगे कि किस तरीके से जेवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे ट्रायल की शुरुआत हुई है। बेहद ही गर्व के पल हैं ये हम सब लोगों के लिए। तो सबसे पहले डाल लेते हैं एक बार स्क्रीन पर नजर। सपने से हकीकत तक, जो एक सपना था और वो हकीकत में कैसे बदला गया है। जेवर का मेगा एयरपोर्ट दुनिया का स्वागत करने के लिए अब तैयार है। जी हाँ, जो सिर्फ बातें सपने में थी और बहुत लोगों ने ये कहा कि यहाँ पर हवाई अड्डा बनना इतना आम काम नहीं है। बहुत सारे लोगों ने बहुत बड़ी-बड़ी चीजें बोली कि यहाँ इंटरनेशनल एयरपोर्ट नहीं बन पाएगा, लेकिन जो सपने देखे थे वो हकीकत में तब्दील होते हुए हमें नजर आ रहे हैं। वहीं देखते हैं कि कैलिब्रेशन उड़ान परीक्षण का महत्व क्या है। कल जो ट्रायल हुआ है वो कैलिब्रेशन फ्लाइट के साथ हुआ है। वहां पर देखा गया है कि जो जो भी उपकरण लगाए गए हैं वो सही तरीके से कामयाब हैं या नहीं है, क्योंकि सितंबर में यहां से उड़ानों की शुरुआत होने जा रही है और जेवर एयरपोर्ट को भी एक नई पहचान मिलने जा रही है और साथ ही साथ उत्तर प्रदेश की भी यहाँ पर सूरत और सीरत पूरी तरीके से बदलती हुई हमें नजर आ रही है। गुरुवार को जेवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट ने अपनी पहली कैलिब्रेशन उड़ान परीक्षण किया, जो साइट पर स्थापित सभी नेविगेशन प्रणालियों की कार्य क्षमता की पुष्टि करने के लिए आवश्यक कदम है। ये बहुत ज़रूरी होता है ट्रायल करवाना कि जो भी वहाँ पर चीज़ें लगाई हैं, जो भी इक्विपमेंट, जो भी उपकरण वहाँ पर यूज़ किए गए हैं, क्या वो सब ठीक है या नहीं, उसके लिए पूरा एक परीक्षण किया गया है। इस परीक्षण में Beechcraft King Air B three hundred विमान का उपयोग किया गया है, जो डीवीओआर कैलिब्रेशन के लिए विशेष रूप से उपयोग में लाया गया है था, ताकि यह सुनिश्चित किया जा सके कि सभी नेविगेशन सहायता सहित और कुशलता से काम कर रहे हैं।
इसीलिए कैलिब्रेशन फ्लाइट का उड़, उड़ान करके और सारी चीज़ों की जांच पड़ताल करके चीज़ों को आगे की तरफ बढ़ाया जा रहा है। वहीं देख लेते हैं जेवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट का परिचय। जेवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो जेवर ग्रेटर नोएडा में स्थित है, एशिया का सबसे बड़ा इंटरनेशनल हवाई अड्डा और हर कोई इस चीज से वाकिफ है। यमुना प्राधिकरण को न जान के लोग वहां पे जो पहचान बनी है वो जेवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट से और हमेशा बनी रहेगी, क्योंकि बहुत बड़ी अहम भूमिका निभाई है जेवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट ने यमुना प्राधिकरण क्षेत्र को विकसित करने में और यहाँ पे इतने बड़े-बड़े निवेश लाने में और इतनी बड़ी-बड़ी परियोजनाओं को लाने में। वहीं देखते हैं यह परियोजना क्षेत्रीय विकास और आधुनिकीकरण को बढ़ावा देने के लिए निर्मित की जा रही है। इसका उद्घाटन इस वर्ष के अंत में होने वाला है, जिससे यह उत्तर भारत के लिए एक महत्वपूर्ण विमानन हब बन जाएगा। एयरपोर्ट की स्थापना से यात्री और माल परिवहन की क्षमताओं में काफी वृद्धि होने की उम्मीद है। एयरपोर्ट सिर्फ हम इसीलिए हम इसका जिक्र नहीं करते कि यहाँ पर एक एयरपोर्ट आ गया है। एक तो सबसे बड़ी चीज अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, और वो भी एशिया का सबसे बड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट, और किस तरीके की यहाँ पर जो चीजें हैं, जो योजनाएं हैं या जो भी यहाँ पर इन्वेस्टमेंट आने जा रहा है, जिस तरीके की यहाँ पर कंपनियां इच्छुक हो रही हैं इस क्षेत्र में लगाने के लिए, उसे एक बार अगर हम सोच के देखें तो यहाँ का क्या भविष्य होने वाला है। मुझे नहीं लगता कि हमें बहुत ज़्यादा इसमें कहने की ज़रूरत पड़ती है या बताने की ज़रूरत पड़ती है। अभी तक जो चीज़ें थी वो सिर्फ चीज़ें आने वाली हैं, चीज़ें आएंगी, ट्रायल शुरू होगा, एयरपोर्ट की शुरुआत होगी, लेकिन अब शुरू हो रही हैं। तो जो समय था वो लोगों का जो कहना था कि अभी यहाँ कुछ नहीं होगा, वो सब कुछ तब्दील होता हुआ हमें नजर आ रहा है और किस तरीके से यहाँ पर विकास चल रहा है वो अब आप खुद अपनी आंखों से देख सकते हैं। हाल ही में नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट द्वारा ट्विटर एक्स पर शेयर किए गए वीडियो में एयरपोर्ट की प्रगति और वर्तमान स्थिति को दर्शाया गया है, जिसमें इसके विशाल और आधुनिक ढांचे पर प्रकाश डाला गया है। ट्विटर पे ट्वीट करके ही नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट ने यह अपडेट दी है और एक वीडियो भी उसमें अपडेट किया और वो वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है कि किस तरीके से यहाँ पर जो ट्रायल है उसकी शुरुआत हो चुकी है। कैलिब्रेशन उड़ानों के उद्देश्य जो हैं वो भी एक बार देख लेते हैं कि क्यों ये उड़ान ज़रूरी होती है। कैलिब्रेशन उड़ानें नए एयरपोर्ट के लिए अत्यंत आवश्यक होती है क्योंकि ये रनवे की लाइटिंग, हवाई क्षेत्र और नेविगेशन सहायता की पुष्टि और सुधार करती है, जिससे व्यावसायिक संचालन शुरू करने से पहले सुरक्षा सुनिश्चित की जा सके। इन उड़ानों के दौरान एकत्र की गई योजना जानकारी से लेआउट प्रक्रियाओं और अन्य संचालन पहलुओं को एडजस्ट करने में मदद मिलती है, जो पायलटों और एयरपोर्ट प्रबंधन के लिए महत्वपूर्ण है कि यहाँ से कैसे किन-किन चीज़ों में अभी काम करना है या किन-किन चीज़ों में अभी थोड़ी बहुत दिक्कत है, वो सारी चीज़ें इसके माध्यम से हमें पता चल जाती हैं।
एनआईए नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट का संचार और जनसंपर्क। नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट ने कैलिब्रेशन उड़ान जैसे महत्वपूर्ण विकास को साझा करने के लिए सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि ट्विटर एक्स का प्रयोग किया है, जिससे वह सार्वजनिक और हितधारकों को जुड़े रहने और एयरपोर्ट की प्रगति में रुचि रखने के लिए प्रोत्साहित करते हैं। सोशल मीडिया का इस्तेमाल वास्तविक समय में अपडेट देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, जो समुदाय को इस साल दिसंबर में होने वाले एयरपोर्ट के उद्घाटन की ओर बढ़ती प्रगति से अवगत कराता है। सोशल मीडिया पर ही ये चीज़ अपडेट की है नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट ने, एनआईए ने, और उसमें ही सारी पुष्टि की है। और बहुत अहम योगदान है देखो सोशल मीडिया का भी आज की डेट में, क्योंकि सोशल मीडिया से लोगों को घर बैठे जानकारी मिलती रहती है कि कितनी चीज़ें अपडेट हुई हैं, कितनी चीज़ें धरातल पर आ गई हैं। वहीं भविष्य की संभावनाएँ और उद्घाटन, क्या भविष्य की संभावनाएँ हैं वो तो हम लगातार आपको आपको अपने चैनल के माध्यम से बताते आ ही रहे हैं। बाकी आपको कुछ समय के बाद बताने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आपको खुद सारी चीजें यहाँ पर देखने को मिलेंगी। कैलिब्रेशन परीक्षणों की सफलता के साथ जेवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट इस साल सितंबर से दिसंबर के बीच में अपने भव्य उद्घाटन के लिए तैयार है, जो भारत के विमानन ढांचे में एक महत्वपूर्ण मील का पत्थर साबित होगा। बिल्कुल होगा जी। एयरपोर्ट की संचालनात्मक तैयारी क्षेत्र में कनेक्टिविटी और आर्थिक विकास को बढ़ावा देने का वादा करती है, विमानन मानकों और सुविधाओं में नए मानदंड स्थापित करती है। मील का पत्थर तो साबित हो ही रहा है जेवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट यमुना प्राधिकरण क्षेत्र के लिए। जिन लोगों ने यहाँ पर धैर्य बना के रखा है अलॉटमेंट के बाद, क्योंकि सबसे पहली अलॉटमेंट 2009 की और उतना इतना धैर्य लोगों ने दिखाया है, तो उन्होंने एक अच्छी चीज़ यहाँ पर हासिल कर ली है। और इस चीज़ से ये चीज़ भी दर्शाती है कि देखो धैर्य जीवन में बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जिन लोगों ने बहुत जल्दबाजी की और जो लोग अब भी बहुत जल्दबाजी करते हैं कि अभी यहाँ पर पता नहीं कितना समय लगे, हम वहाँ से इतना भी रिटर्न ले सकते हैं, लेकिन यहाँ हमें समय लगेगा। लेकिन जब चीज़ें दिमाग, जब चीज़ें हाथ से निकल जाएंगी तब शायद एक समय के बाद उन्हें समझ में आए कि कुछ गलती तो हमने की थी यहाँ से जाने के बाद। वहीं साथियों, अब हम दिखाएंगे आपको कि किस तरीके से वीडियो में कि किस तरीके से ट्रायल की शुरुआत की गई है और कैसे कैसे यहाँ पर एक भव्यात्मक और एक बहुत बड़ी उड़ान के साथ जेवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर ट्रायल की शुरुआत हुई है। तो आइए देखते हैं वीडियो क्लिप में। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि किस तरीके से एक क्लिप के द्वारा हमने ये दर्शाया है, तो आप देख सकते हैं लोगों के सपनों की उड़ान है ये जेवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट से ट्रायल। बहुत लोगों की उम्मीदें यहाँ से जुड़ी हुई हैं, बहुत लोगों के सपने यहाँ से जुड़े हुए हैं और उन सपनों को कहीं ना कहीं अब ये चीज़ें हो गई होंगी कि हाँ भाई, जो हमने सपना देखा था वो पूरा हो गया है। लोगों का इंतज़ार भी कहीं ना कहीं इसमें थोड़ा बहुत ख़त्म होता हुआ नजर आ रहा है। बाकी सितंबर में जो विमान की पूरी तरीके से जो उड़ान है वो तो शुरू हो ही जाएंगी। इस तरीके से कल ट्रायल शुरू हुआ है जेवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर।
लगातार लोगों के जो सवाल थे उनके जवाब भी यहाँ देखने को मिल रहे हैं। तो साथियों, मैं तो हर दिन नई अपडेट के साथ, नई खबर के साथ आपको मिलती रहती हूँ। बाकी हर दिन यही कहूँगी कि अच्छा समय है और भविष्य का शहर है। बाकी समझ आपकी है कि आप कब यहाँ निवेश करते हैं और कब चीज़ों को यहाँ पर आप देखते हैं कि यहाँ पर अब हमारा भविष्य है। अब लेती हूँ आपसे विदा और फिर मिलूंगी कुछ नई अपडेट के साथ। और आपका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार।